तो आज़म का एक आदत है ये, वो बौखला गए हैं और मैं हमेशा मैं उम्मीद करती हूँ कि आज़म खान साहब सुधरे, लेकिन मुझे वो भी आज अब नहीं है क्योंकि वो सुधर नहीं पाएंगे, आदत से मजबूर हैं। इन लोगों को जो सपा के जो कैंडिडेट है तो वो कई बार लोगों ने उनको मौका दिया, लेकिन अभी भी उनके सुविधाओं से लोग वंचित रहे हैं। कहाँ के आज़म, कहाँ कद्दावर नेता कहा, कहा करते थे और कहाँ आज ज़ीरो पे आ गए हैं। वो वोट डालने का हैसियत भी नहीं है।
क्या चौबीस में 2024 में जया जी रामपुर से लड़ेंगे चुनाव लोकसभा?
इंशाल्लाह <laughs> कोशिश करते हैं।
हम्म? हमारे साथ हैं जया प्रदा जी, रामपुर पहुंची है निकाय चुनाव में प्रचार प्रसार के लिए, उनसे जानेंगे क्या कहेंगे। जी मैडम, आज रामपुर आई हैं आप।
जी, आज चुनाव के प्रक्रिया में मैं रामपुर आई हूँ और जब जब मैं रामपुर आती हूँ मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुशी होती है। और आज मैं भा, भारत जनता पार्टी के हमारे जो बहन डॉक्टर मुसर्रत जी के लिए मैं आई हूँ और उनको समर्थन करने। आ, मुझे उम्मीद है कि आ, लोग मैं जब भी आ, कुछ मांगती हूँ तो मुझे खाली हाथ वापस नहीं भेजते हैं, इसलिए मैं उम्मीद करती हूँ कि क्योंकि डबल इंजन सरकार है मोदी जी और योगी जी के, तो लोगों के लिए अभी भी जब मैं सांसद रही तो उस समय पे भी मैं देखती थी कि हर नुक्कड़ में, हर गली में मैं जाती थी तो जो सुविधाएं लोगों को मिलनी चाहिए उस समय पे आ, लोग बहुत चिंतित व्यक्त करते थे। लेकिन आज इन लोगों को जो सपा के जो कैंडिडेट है तो वो कई बार लोगों ने उनको मौका दिया, लेकिन अभी भी उनके सुविधाओं से लोग वंचित रहे हैं। आज मैं चाहती हूँ कि इसमें बदलाव होनी चाहिए और डबल इंजन सरकार के वजह से लोगों को यहाँ पे जो मांग है और वो पूरा करे। तो आज मैं आ, हमारी बहन के लिए मैं आई हूँ और मुसर्रत जी ज़रूर वो जीतेगी और लोगों के बीच में रहेगी।
मैम, इस, इस निकाय चुनाव में आज़म खान बड़ा विवादित बोल भी बोल रहे हैं और सक्रिय भी हैं, उन्होंने यहाँ तक सरकार पर भी बड़ा निशाना साधा है, तो इस पर क्या कहेंगे आप?
तो आज़म का एक आदत है ये, वो बौखला गए हैं और मैं हमेशा मैं उम्मीद करती हूँ कि आज़म खान साहब सुधरे, लेकिन मुझे वो भी आज अब नहीं है क्योंकि वो सुधर नहीं पाएंगे, आदत से मजबूर हैं कि वो इसी के वजह से, हेट स्पीचेस के वजह से, दूसरों को दूषित करने में, दूसरों को गलत टिप्पणी करने में, दूसरों को गाली देने में माहिर है, तो इसी के वजह से उनको नुकसान हुआ है। और कहाँ के आज़म, कहाँ कद्दावर नेता कहा, कहा करते थे और कहाँ आज ज़ीरो पे आ गए हैं, वो वोट डालने का हैसियत भी नहीं है, तो इसलिए वो बौखला के इस तरह का जो बातें कह रहे हैं।
तो आज रोड शो करने वाली हम्म?
जी
जनता के बीच में जाएंगे तो आज आपकी तो पुरानी
बिल्कुल जाएंगे। हमेशा हमेशा मैं आ, मैं बहुत, मुझे रामपुर के लोगों से बहुत लगाव है और लोग मुझे बहुत बेहद प्यार करते हैं।
अच्छा।
उस दुर्लभ मेरा जो जीवन का एक अगर कोई खुशी है तो मुझे रामपुर जब जब इस धरती को छूती हूँ और लोगों से मिलती हूँ मुझे बहुत अच्छा लगता है।
मैम, चर्चा बड़ी चली थी इस बार उपचुनाव के अंदर स्वार टांडा में कि जया प्रदा जया प्रदा जी भी जो है उम्मीदवार होंगी, तो लोगों में बड़ी खुशी थी। तो क्या इस पर क्या हुआ कि टिकट अपना दल को चला गया?
अरे हम नेता थोड़ी है, हम तो कार्यकर्ता है, जो शीर्ष नेता जो निर्णय करते हैं अच्छे के लिए करते हैं।
हाँ, अच्छा। हम्म हम्म
लेकिन पद से क्या मतलब है, अगर पद भी नहीं है तो मैं ऐसे भी आती हूँ तो लोग मुझे बहुत प्यार करते हैं और मैं हमेशा आए आऊँगी।
हम्म
कुछ नेता मुझे नहीं चाहते थे इसलिए मुझे दूर कर दिया और आज़म जैसे लोग तो, लेकिन उनको क्या मिला, इसीलिए तो आज़म भी अब पद के बगैर और सत्ता के बगैर तो बैठा है।
हाँ।
इसलिए दूसरों को गलत इस्तेमाल, गलत इस्तेमाल इन द सेंस कि गलत नहीं बोले आप लोग कि सरकार को उन्होंने सत्ता को गलत इस्तेमाल किया, सत्ता को अपने पावर को गलत इस्तेमाल करके गरीब लोगों को आंसू जो है ये आ है, इसलिए आज़म को इस स्थिति पहुंचा है कि गलत गरीब लोगों को गलत इस्तेमाल करके उनके जो हड़पना, उनके जायदाद हड़पना, उनको रुलाना, ये सारी चीज़ें तो अल्लाह माफ़ कभी नहीं कर सकता है।
तो मैं क्या चौबीस में दो हज़ार चौबीस में जया जी रामपुर से लड़ेंगे चुनाव लोकसभा?
इंशाअल्लाह <laughs> कोशिश करते हैं, हमारे हाथ में तो नहीं है।
हम्म पक्का? हम्म, आपका क्या कहना है?
मुझे तो बहुत लगाव है।
हम्म, लगाव है। चलिए शुक्रिया। तो ये हमारे साथ जया जी जया प्रदा जी जिनसे हमने बात की, रामपुर से आमिर खान, UP Tak.